हेलो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर देखने वाले VLOOKUP के बारे में। VLOOKUP कहाँ, कब, कैसे यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले VLOOKUP के बारे में हम समझ लेते हैं। VLOOKUP का मीनिंग देखो यहाँ पर बताया मैंने, क्या ढूंढना है, कहाँ से कहाँ तक, क्या चाहिए, क्या चाहिए मतलब कहाँ से, कौन सा कॉलम नंबर से हमें वैल्यू चाहिए, और उसके बाद में जीरो, जीरो का मतलब हमारा होता है ट्रू वैल्यू, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक डिटेल्स लिखा है मैंने, और यहाँ पे VLOOKUP टेबल मतलब ये हमारा एक शॉप है, इस शॉप में से हमें फाइंड करना है एप्पल। एप्पल हम यहाँ पर फाइंड करेंगे, स्टॉक दिखना चाहिए हमें यहाँ का और कहाँ का लोकेशन है, मुझे यहाँ पर आना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख रहे हैं हम एप्पल। देखिए जैसे मैंने एप्पल टाइप किया है तो यहाँ पर यहाँ पर देखिए स्टॉक के पास कुछ ही नहीं आया, लोकेशन भी कुछ ही नहीं आया। तो यहाँ पर ही हमें हमारा फॉर्मूला यूज़ करना है। तो सबसे पहले हमें इक्वल यूज़ करना है, उसके बाद में VLOOKUP टाइप करना है। VLOOKUP टाइप करने के बाद में आपको ब्रैकेट जैसे ओपन होगा, वहाँ नेक्स्ट में यहाँ पर देखिए दिखाया गया है क्या ढूंढना है, हमें क्या ढूंढना है, फाइंड प्रोडक्ट, मतलब हमें क्या ढूंढना है, एप्पल। एप्पल कौन से सेल में है, बी टू। कौन सा सेल हमें ढूंढना है, बी टू का। यहाँ से हमने सिलेक्ट किया, उसके बाद में हमें कॉमा यूज़ किया। कॉमा यूज़ करने के बाद में यहाँ पर देखिए कहाँ से कहाँ तक हमें किस में से ढूंढना है, ये हमारा एप्पल प्रोडक्ट किस में से ढूंढना है, हमें इस टेबल में से ढूंढना है। तो इस टेबल को हम पूरा पूरा सिलेक्ट करते हैं। आपके पास लंबी चौड़ी इन्वेंट्री भी हो सकती है, तो इसे आप जितनी आपके पास में जितना स्टॉक है आपको पूरा वो टेबल सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में आपको वापस से कॉमा यूज़ करना है। यहाँ पर देखिए अभी हमें क्या चाहिए, थर्ड में देखा है क्या क्या चाहिए, कॉमा यूज़ करने के बाद में क्या चाहिए, हमें चाहिए स्टॉक। स्टॉक कितने नंबर पे है, प्रोडक्ट एक नंबर पे, स्टॉक दो नंबर पे। तो आपको दो नंबर कॉलम के लिए दो नंबर यूज़ करने हैं। हमें स्टॉक चाहिए तो कितने नंबर का स्टॉक है, दो नंबर पे, इसलिए हमने दो नंबर यहाँ पे टू नंबर यूज़ किए। उसके बाद में हमें वापस से कॉमा यूज़ करना है और ज़ीरो प्रेस करना है। जैसे हम ज़ीरो प्रेस करके फिर आपको ब्रैकेट क्लोज करके इंटर प्रेस करना है। देखिए यहाँ पर वैल्यू आ गई है, आपका स्टॉक एप्पल का है 80। देखिए एप्पल 80 है, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैंगो, मुझे मैंगो का स्टॉक 90 चाहिए। मैं यहाँ पे मैंगो टाइप करूँगा तो ऑटोमेटिकली 90 आना चाहिए वहाँ पे स्टॉक। देखिए आ गया है 90। अभी देखिए जैसे हम मैंगो टाइप करते हैं तो यहाँ पे स्टॉक तो दिखाया जा रहा है, हमें लोकेशन भी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सेम फॉर्मूला यहाँ पर आपको लगाना है, इक्वल VLOOKUP, यहाँ पर देखिए क्या ढूंढना है हमें, मैंगो, ठीक है, कॉमा, उसके बाद में कहाँ से कहाँ तक पूरा हमने टेबल सिलेक्ट कर लिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉमा यूज़ करना है। अभी हम यहाँ पर देखिए, ध्यान से देखिए हमें क्या चाहिए अभी, क्या चाहिए, लोकेशन चाहिए। तो लोकेशन कितने नंबर पे हमारा, एक दो तीन, मतलब हमारा तीन नंबर कॉलम पे हमारा लोकेशन है, इसलिए हम यहाँ पर थ्री टाइप कर रहे हैं। उसके बाद में हम कॉमा यूज़ करना है, आपको जीरो प्रेस करना है और इंटर प्रेस करना है। देखिए दिल्ली में है, यहाँ पर आपका मैंगो दिल्ली में 90 स्टॉक में अवेलेबल है। जैसे ग्रेप्स टाइप किया, यहाँ पर देखिए स्टॉक हमारा 230 और वो भी भिवंडी में है, ठीक है। ये तो हम यहाँ पर समझ गए, जैसे हमारा एक शॉप है बहुत बड़ा, तो हमारे पास बहुत सारे प्रोडक्ट्स है, हम हमें हमें स्टॉक देखना है तो हम बार बार जाकर हम स्टॉक तो गिनेंगे नहीं, इसलिए ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं। सेकंड में देखें हमारी स्कूल है, कोई एग्जांपल है, यहाँ पर देखिए एक जीनियस करके एक स्कूल है। अभी स्कूल की फ़ीस कितनी पेंडिंग है, किस बच्चे की कितनी बाकी है, तो रोल नंबर वाइज हमें पता करना है। तो यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर रोल नंबर वन टाइप कर लेते हैं। देखिए रोल नंबर वन टाइप करने के बाद में यहाँ पे फीस पेंडिंग यहाँ पर दिखाई नहीं गई। सेम फॉर्मूला आपको यूज़ करना है, equal VLOOKUP. VLOOKUP के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए क्या ढूंढना है हमें, क्या ढूंढना है, एक नंबर, रोल नंबर एक की फीस ढूंढना है, इसलिए हमने क्या किया, एक नंबर को आपने सिलेक्ट किया। कौन सा सेल किया, एफ टू, ठीक है, रोल नंबर ढूंढना है इसलिए हमने एफ टू। अभी किसमें से ढूंढना है, टेबल एरे। यहाँ पर देखिए रोल नंबर से लेके देखो जितना हमारा टेबल है हमने पूरा सिलेक्ट कर लिया। आपके पास में अभी यहाँ पर सात ही स्टूडेंट है, आपके क्लास में पचास भी हो सकते, सौ भी हो सकते, तो आपको सभी स्टूडेंट के यहाँ पे लिस्ट सिलेक्ट करना है। ध्यान में रखिए जब भी आप सिलेक्ट करेंगे तो पूरा टेबल ही सिलेक्ट करना है आपको, ठीक है। उसके बाद में वापस आपको कॉमा यूज़ करना है, ठीक है। कॉमा यूज़ करने के बाद में यहाँ पर दिखाया गया है क्या चाहिए हमें, पेंडिंग फीस। पेंडिंग फीस कितने नंबर पे है, यहाँ से गिनना है अपने को। जहाँ से आप टेबल सिलेक्ट करते हो वहीं से आपका फर्स्ट नंबर कॉलम सिलेक्ट होना चाहिए। एक नंबर हमारा रोल नंबर है, दो नंबर में नेम है, तीन नंबर में स्कूल फीस है, चार नंबर में पेड है और फाइव नंबर पे हमारा पेंडिंग फीस है। तो फाइव नंबर का हमारा column number five, five number का हमको आंसर चाहिए, इसलिए हमने फाइव यहाँ पे सिलेक्ट किया। फिर आपको कॉमा यूज़ करना है और जीरो प्रेस करना है, फिर आपको इंटर प्रेस करना है। जैसे आप इंटर प्रेस करते हो, देखो एक नंबर की फीस अठारह हज़ार पाँच सौ पेंडिंग है। मैं यहाँ पे रोल नंबर फाइव डालता हूँ तो फाइव नंबर की देखिए उन्नीस हज़ार चार सौ, देखिए यहाँ पे उन्नीस हज़ार चार सौ एकदम राइट है। अभी देखिए अभी मेरे को तो पता चल रहा है रोल नंबर के हिसाब से, लेकिन मेरे को बच्चे का नाम भी जानना है, जैसे कि मेरे को स्टूडेंट का नाम यहाँ पे शो करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं हम स्टूडेंट नेम लिख रहे हैं, ओनली नेम लिख सकते हैं, जैसे आपको जो भी चाहिए आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर सेम फॉर्मूला लगाना है, इक्वल VLOOKUP.
आपको क्या ढूंढना है? रोल नंबर से। किससे ढूंढना है? रोल नंबर से आपको नाम ढूंढना है, ठीक है। तो रोल नंबर हमने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद में आपको किसमें से ढूंढना है, मतलब कहाँ से कहाँ तक, पूरा टेबल हमने सिलेक्ट कर लिया है। फिर आपको कॉमा यूज़ करना है। कॉमा यूज़ करने के बाद अभी यहाँ पर देखिए हमें नेम ढूंढना है। नेम कौन से कॉलम में है, एक नंबर या दो नंबर। हमारा दो नंबर कॉलम में नेम है, इसलिए हमने दो नंबर यहाँ पर सिलेक्ट किया। उसके बाद में हमें फिर से कॉमा यूज़ करना है, जीरो प्रेस करना है और इंटर प्रेस करना है। देखो लक्ष्मी नाम है, फाइव नंबर पे लक्ष्मी नाम है। यहाँ पर देखिए मेरे को बाबू का, बाबू का फीस देखना है। ये देखो एक नंबर प्रेस किया, देखो एक नंबर रोल नंबर में बाबू है, उसकी फीस इतनी पेंडिंग है। यहाँ पर दिखाया गया है जैसे आप आपके पास में बड़ी स्टॉक इन्वेंट्री है तो आप इस फॉर्मूला का बहुत अच्छे से यूज़ करके आप पता कर सकते हैं कि हमारा स्टॉक कितना है, बच्चे की फ़ीस कितने हैं, या बहुत सारी चीज़ें आप उसको यूज़ में ला सकते हैं। VLOOKUP के फॉर्मूले से आप बहुत सारी चीज़ें आसानी से समझ सकते हैं और पता कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा।